हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Pratham Upchar में। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा, लाइक शेयर कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी मेष राशियों की लड़कियों की कुछ खास बातें। जी हाँ दोस्तों, मेष राशि में जन्म लेने वाली स्त्रियों पर मंगल ग्रह का बहुत अधिक प्रभाव होता है, जिसके चलते उनके अंदर गजब की तेजी और जोश होता है। यह जीवन के क्षेत्र में सफलता प्राप्त करने में सक्षम होती हैं और कम समय में अधिक कार्य करना इनकी बहुत बड़ी खूबी मानी जाती है। दोस्तों, मेष राशि की स्त्रियों में महत्वाकांक्षाएं बहुत अधिक पाई जाती हैं और इन महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए यह दिन रात कड़ी मेहनत भी करती हैं। जीवन में सफल होने के लिए इनका बस एक ही मूल्यांकन होता है, वह है दिन रात मेहनत करना। अगर आपके आसपास कोई मेष राशि की स्त्री हो तो इस बात का आपको बहुत ध्यान रखना पड़ेगा कि गलती से भी इनके आत्मसम्मान को ठेस ना पहुंचे। आदर और सम्मान इनको अति प्रिय होता है और अगर कोई इस क्षेत्र में इनसे उलझता है तो उनकी खैर नहीं। आलस्य और आलसी लोगों से इनको काफ़ी परहेज रहता है। आलस्य के चलते इनके कार्यों में कोई भी बल्कि लापरवाही करता है तो इनको भयंकर गुस्सा आता है। इनको साफ और सीधी बात करने वाले लोग ज़्यादा अच्छे लगते हैं। शब्दों के भंवर में यदि कोई उन्हें फंसाने का प्रयास करता है तो उनको मुंह की खानी पड़ती है। इसलिए यदि आपको इनसे कोई भी बात करनी है तो सीधे सीधे कहिए। प्रेम संबंधों के मामले में यह लोग जल्दी नहीं पटते हैं, लेकिन अगर एक बार पड़ गए तो अपने प्रेम को कभी नहीं भूलते। प्रेम के लिए यह किसी भी हद तक जा सकते हैं। इनके इसी स्वभाव के चलते कई बार इनका मानसिक शोषण भी होता है, जो कि अच्छा नहीं होता है। दोस्तों, मेष राशि की स्त्रियां जो होती हैं वे विवाह के पश्चात खाली बैठना यह बहुत कम पसंद करती हैं। परिवार और कार्यस्थल के बीच अच्छा संतुलन बनाने में यह सदैव सफल होती हैं। जिस कार्य को करने का प्रण यह ले लेती हैं उसे यह पूरा करके ही मानती हैं। इनके स्वभाव में जिद होती है और ज़्यादातर यह जिद उनके जीवन में सफल बनाती है। इनके ऊपर कई बार अहंकार होने का आरोप भी लगता है, लेकिन ऐसा होता नहीं है। ये अपने लक्ष्य को समर्पित होते हैं, जिसके चलते इनका ध्यान अपने आसपास के लोगों पर जाता ही नहीं है और लोग इन्हें अहंकारी समझ बैठते हैं। प्रेम संबंध हो या विवाह, हर क्षेत्र में यह मेष राशि की स्त्रियां ईमानदार होती हैं और अपने जीवन साथी से भी यह ईमानदारी ही चाहती हैं। अगर आपको इनसे शत्रुता नहीं करनी है तो इनसे झूठ कभी मत बोलिए। झूठे लोग और झूठी बातों से यह लोग बहुत चिढ़ते हैं। इनसे जितना अधिक सत्य बोलेंगे उतना ही आपके लिए लाभप्रद रहेगा।
दोस्तों, अगर मेष राशि वाली लड़कियां गुस्से में हों तब आप उनसे विवाद में उलझने का प्रयास न करें। ज़्यादा बेहतर यदि हो, यही होगा कि इनका गुस्सा पहले शांत होने दें और फिर बात करें। कई बार आप यह भी देखेंगे कि गुस्सा शांत होते ही यह अपनी गलती को स्वयं मान लेती हैं।
धन्यवाद दोस्तों।